एक एक पेपर है उसका एक चैप्टर है इंडेटर्मिनेट फोस्ट वो चैप्टर आज हम पढ़ेंगे इंडेटर्मिनेट फोस्ट और बिएएएक शीटर्ण फोस्टा एक पेपर है अब जो indeterminate form अमारे पास है तो indeterminate form है क्या पहले तो मैं यह चीज मालूप होने चीए अगर मालो कोई भी अमारे पास है जैसे अमारे पास कोई भी function हो जैसे का यानि कि limit हो जैसे कि x tends to a f of x by gx यानि कि हमें कोई इस type की अगर limit find out करने हो limit x tends to a f of x by gx और ये limit हमें solve करनी है क्या गरने है आपको ये solve अगर कोई भी आप limit solve करो जिसके अंदर function आप पाने हो रेटर बायमें डेनोमिनेटर टाइप का हो और limit solve करो और ये value आप find out ना कर पाओ ये नहीं है कि आप ये value note find out value अगर आप ये value find out ना कर पाओ तो उसको हम क्या बोलेंगे indeterminate form अब find out ना कर पाने का ये मतलब नहीं कि ये चीज़ हम कभी find out करी नहीं सकते हैं वो हम कुछ mathematical rule apply करके उस चीज़ को solve तो करेंगे लेकिन current time के अंदर या जिस time के अंदर हम इसको solve करें situation के अंदर किसी एक time के उपर हम इसको solve ना कर पाएं तो उस form को हम क्या बोलेंगे indeterminate form और फिर कुछ methods या rules है जिनको apply करने के बाद जो ये चीज़ हमारे पास इसकी value नहीं निकली उसको हम वो rules apply करके solve कर सकते हैं तो वो form जिसकी हम value current time के उपर find out ना कर पाएं उसको हम क्या बोलेंगे indeterminate form अब ये indeterminate form किस किस type के होगे कितने type के है तो ये मारे पास 7 type के है indeterminate form कितने type के है ये मारे पास 7 type के indeterminate form में एक मिंट के लिए जैसे के ये हमाए example ले लिमिट x approaches to 0 sin 5 x by cos x ये मारे पास limit है अब आप इसके उपर limit अप अप्रोच करो x approaches to 0 sin 0 0 cos 0 1 यानि कि दर नस्वरा 0 by 1 यानि कि 0 0 नस्वरा कि इसकी value मारे पास निकली बई ठीक है ये value मारे पास निकली अगर मान लो मारे पास ये हो limit x approaches to 0 limit x approaches to 0 x by sin x अब ये x by sin x होगा मारे पास अब अगर इसके अदर देखें x approaches 0 0 और sin 0 0 तो क्या form आगे मारे पास 0 by 0 अब 0 by 0 form आगे इसको तो नहीं बता सकते अब देख ऊपर वाड़ी चीज क्या मारे पास ऊपर 0 निच्चे कोई finite quantity हो ऊपर 0 निच्चे क्या finite quantity निच्चे 0 ना हो तो मारे पास नस्वर क्या आगा 0 अब इसको आप 0 ने लिख सकते क्योंकि इसक और infinity by infinity भी मारे पास किसमें count होगी indeterminate form के अदर अगर इस type की situation हो तो फिर हम इसके अंदर कुछ mathematical rule अपलाई करके इस चीज को solve करेंगे और बोलो कोई कि आप इसको indeterminate form अब जो यह मारे पास specially जो कितने type की होती है indeterminate form यह कितने type की होती है मारे पास 7 type की होती है तो यह question क दो यह बार interview में पूछ लेते हैं जो indeterminate form हो मारे पास कितने type की होती है तो किने type की indeterminate form हो मारे पास 7 type की indeterminate form है जब भी आप किसी limit को यानी solve करोगे ता आपको यह situation है किसी time के अंदर यह type क्यों या यह यह फिर इन मेंसे किसी type क्यों होगी फिर उसको मैं solve करना किस तरीक के अंदर भी है वह आपका लगबगसरी कोशन वह लग जाएगा और जो लिमिट का कोशन आपको वहर एक्जाम में आपको लिमिट का कोशन भी मिलेगा सुल करने के लिए तो अब में कौन सा मैथड है जो इसको सुल करेगा आपका इंडेटर्मिनेंट फॉम को तो वह देख ने कोले लेते कौत सा मैथा है तो उस मैथड का जो नाम हम एल्ज ओस्पिटल रूम को तो यह में और पास एक रिताल ऐ मैं जो फेताल इसकी अल्प से हम क्रेंगे इंडे दो में से आपको कोई सी भी फोर्म अगर दिखाई दे तो आप ये रूल अपलाई कर सकते हैं, यानि आपके पास किस टाइप की फोर्म, किस टाइप का होने चाहिए, ये फोर्म कब आएगी, तो आपका, ये आल जो स्पुटिल का मतलब गया है, जैसे के अमने ये सोल करना है लिमिट एक्स अप्रोच इस टूए, एफ ओफ एक्स बाई जी एक्स, ठीक होई, आप इसके अंदर एक्सिजे ए सबस्टिटूट कर देओ, निच्चे कर देओ, अगर आपका एफ ओफ एबी जीरो, और जी ओफ एबी क्या आजे आपका जीरो, दोना जीरो आगे तो क्या निच्चे वाले कालगआ, एफ ओप एबी जीरो पॉम बनगी, ठीक होई, गिच्चे वाले कालगआ, और लिमित सबस्टिडूट करो, ओर फुटकने याग बाद देखो, अगर मालो अमने ये लिमित एक्स ये तो सेमी रहिए, तो फ्र उपर वाले Wah direkt जीरो निचे अलग से derivative कर देख फिर भी अगर माले लो आपके पास f dash a b 0 और g dash a फिर भी क्या जाए आपके पास 0 तो यानि फिर आपके दोनों चीज़ 0 by 0 फिर भी बनगी तो फिर इसका separately क्या करो derivative तो limit x approaches to f double dash x by g double dash x तो यह हो गया तो आप तब तक यह derivative करते हुए चलो जब तक आपकी कुण सी form खत्मना हो जाए 0 by 0 जहां पर यह form आपके अट जाएगी वहीं पर आपका final answer आजाएगा अब अगर मानलो कुछ step पर जाने के बाद आपकी form आगी 0 by 2 आगया भी क्या है 0 by 2 तो answer ही कितना हो जाए आपके अट जाएगी ना वहीं पर आपका answer आजाएगा solve कर दो लेकिन जब तक यह form 0 by 0 तो तक आपने numerator का separately और denominator का separately derivative करते हुए चलना है और तब तक लगे रहे हो जब तक आपकी 0 by 0 हो एक यहां से 0 खत्म हो जाए यहां से उपर से कहीं से एक भी जग ऐसे 0 खत्म हो जाए सपरेट ली नुमेरेटर का डेरिवेटिव क्रों और सपरेटली डंविड़ मेंत यहां मदभ खतम के मación अब इन दो फॉन के अब इन दो फूम के इन दो आप पाउस एपलाई करी दो इन दो के उपwwww करेंगे क्या rule actually नてमारे पास यह एलोस्तोमboys कि किस टाइब का function मुक्टोम्स k Доइं युम्रे टाइबर डिनुम्रेंटर डिनुम्रे освाटल डिनौमिरेंटर का separately और डिनुम्रेंटर का separately 2020 करते हुए चलो जब तक आपकी 0 by 0 या infinity by infinity form खतम ना हो, इनके खतम होते ही आपका इसके अंदर निकल जाएगा limit of substitute इसके अंदर कर दो लेकिन अगर ये form ना हो तो 5 form हो और बच्ची है मारे पास तो इनको किस method है solve करेंगे ये जो 5 form हो मारे पास बच्ची इनको भी हम solve किसकी alp से ही कर देंगे infinite iu इसे al hospital से solve करेंगे अब ये तो 5 form मारे पास इन 5 लोग पांचों को आप इन 2 form के अंदर ही convert कर सकते हो इन 5 लोगि पांचों की पांचों को किसके अंदर convert कर सकते हो या तो आप 0 by 0 में convert कर दो या पर आप किस में convert कर दो इसको infinity by infinity वो हम इसके बहुत सारे question question solve करेंगे तब हमें पता चल जाएगा किस तरी case convert करने लेकिन सबसे पहले तो हमने ये दो type के question देखने हैं अगर हमारे पास 0 by 0 form हो या infinity by infinity form हो तो उसको किस type से solve करेंगे फिर ये हमारे पास 5 form अलग से बची इनको हम 5 form को किस में convert कर देंगे 0 by 0 या infinity by infinity एक मिनिट अगर मान लो 0 into infinity form है क्या 0 into infinity form अब ये चीज मालूम है कि 1 by infinity क्या हमारे पास जिरो अब ये जो चीज है एक मिनट के लिए मैं इसको ये लिखी दूँ जिरो इस इन्फिनिटीव को मैं 1 by infinity यू लिखी दूँ एक मिनट समझा आने की लिए बस वैसे लिख रहा हूँ तो 0 और ये जो निच्चे बाद चीज 1 over infinity क्या मिनट है तो 0 by 0 ये form है क्या 0 by 0 तो ये इस चीज को यू करके लिखी दो तो 0 by 0 बन जाए 1 by 0 करके लिखी दो इसको multiply में तो इसको अगर ये दूसरी चीज आपके infinity को दो उपर रहो जिए जीरो को ले आओ डिवाइड में तो हम इसके उपर क्या apply कर देंगा allospital rule allospital का मतलब क्या numerator का separately derivative करो denominator का separately derivative करो और limit substitute इसके अंदर कर दो अगर 0 by 0 या infinity by infinity form है तो आपको फिर से ये rule लगाना पड़ेगा numerator का और denominator का separately derivative limit substitute करो जब तक ये form आपका eliminate ना हो तक इसके अंदर लगे रो जब ये eliminate होगी तो आपका वहाँ पर final answer आपको मिल जाएगा अब इसके जो हमारे पास इनके बाद में question करेंगा पहले इन दो form के हम question करके देख लेते हैं तो इनके अंदर से पहले question करेंगा 0 by 0 form और infinity by infinity form तो ये कुछ question है हमारे पास question number first के limit x approaches to 0 e raise to the power x minus e raise to the power minus x minus 2 time of log 1 plus x divided by x sin x second question limit x approaches to 0 sin ax divided by sin dx इन question को सोलो करने इस पहले आपने plus 1 के अंदर या plus 2 के अंदर एक limit पड़ी होगी उसका परूप भी आप लोग करवा देता है क्या limit है जैसे मारे पास ये एक limit पड़ी होगा आपने x approaches to 0 sin x by x किसके जिगल्ट हो था मारे पास 1 या limit x approaches to 0 x by sin x लिखे लो किसके बराबर 1 की या फिर आप ये भी limit x approaches to 0 tangent x by x ये भी किसके जिगल्ट होगी होगी इसके अंदर क्या चीज है ये दोनों चीजे सेम होना चीए जो एंगल होगी निचे होना चीए दोनों चीजे क्या होना चीए ओर जब आप ये limit लगाओ देखो यहांपर 0 हा कोई फंड़ा नहीं जब यह limit है, फिलाल देखो है, आपर का limit x प्रोच इस तू जिरो, तो जब यह limit लगाओ, तो यह जो box है, यानि कि यह भी 0 को प्रोच करना ची यह 0 को प्रोच, तो दोनों angle और denominator में जो आपका सेम होना ची है, और यह limit लगाने के बाद यह जो दोनों box किसको प्रोच करना ची करो एक मेंट, x को 0, substitute करोगे तो sin 0, 0, और निचे 0 पुट करोगे 0, तो कोणसी form बनी है, मारे पास 0 by 0 form यह बनगी, ठीक, भी 0 by 0 form बनगी, तो इसको पर L-Hospital rule apply करोगे, L-Hospital क्या बदाद आपको, numerator का और denominator का separately derivative करना, तो यह आपर लिखो भी गे, applying L-H rule, ठीक, L-H rule, L-H अप्लाई करोगे, तो limit हाँ मारे पास, as it is, x approach 0, numerator का sin का derivative, cos x, और निचे x का derivative कितना होगा, 1, separately करो, तो करो, तो करो इसमेल limit substitute, तो cos 0, 1, निचे put करने के लिए, तो 1 by 1, यह यह नस्वर कितना हाँ मारे पास, 1, 1 इसका नस्वर होगा, तो यह जहाँ, पर यह limit लगे, तो यह quantity आपका 1 के बराबर होगा, अब जो मालों मैं यहाँ पर 2x लेलू, तो यहाँ पर 2x हो, ax हो तो ax, bx हो तो bx, यह तो box है, यह यह दोनों चीजे सेम होने चीए, और यह limit लगाने के बाद किसको प्रोच करने चीए, 0 को प्रोच, तो हमारा answer कीतना होगा, 1, तो यह इसी देखो, si न हमारे पास, catches si, तो अगर मैं इस question मैं इसको solve गने, इस पहले x से multiply और x से divide कर दो, तो यह क्या बनेगा x square, ठीक होगा, तो अब limit जो होती हो, आपका algebra of limit, हर function बेलग लोग हो जाएगी, अलग लोग हो जाएगी, उपर वाले पे लग, नीच वाले पे लग, अब इसके अंदर अगर limit पुट करो, x process to 0, e raised to the power 0, 1, e raised to the power 0, 1, 1 minus 1, 0, ठीक, अभी, यहाँ आपर रखदो तो 0, तो log 1 की value 0, तो यह उपर वाले quantity 0, नीच चे 0 पुट करो 0, तो कौनशी form बनेगी, 0 by 0 form बनेगी, तो अब क्या करोगे इसके उपर, लिखोगे applying lh rule, lh rule apply क तो उसका क्या किस तरीक के सब्लाई करना है, numerator का derivative अलग से और denominator का derivative अलग से, numerator का derivative पहले, इकी power x का derivative, इकी power x इब, इकी power minus x का, minus आजाएगा, minus minus plus, इकी power minus x, minus के 2 time, लोग का क्या होगा, 1 by में 1 plus x, और फिर 1 plus x का कितना, 1 ही होगा, ठीक, और divide में कितना है मारे पास, x रुक करो वे limit, तो इकी power 0, 0, इकी power 0, 1, इकी power minus 0, इकी power minus 0, यानी negative positive, तो 0 ही, तो यह भी कितना, 1, 1 plus 1, 2, और यहाँ आपे 0 रख तो, 0, 1 by 1, 1, 1, 1 into 2, minus 2, यह बनगा 2, यह minus 2, तो 2 minus 2, 0, निच्चे x को 0 होगा, 0, तो दो बारा से कोंसी फोम बनगे मारे पास, 0 by 0, फिर अपला 9, L, H, रूल, तो करो, जब तक मारे बाद 0 by 0, फोम खतम ना हो, तक इसको आपने अपलाई करना, तो नुमरेटर का derivative करो पहले, limit x, इकी power x, इकी power minus x का माइनस इकी power x, तो इसका करो बाद माइनस है, 2 by hd, तो इसकी power उपर जाकर क्या होगी, minus 2 तो पहले इधा, ठीक 2, तो इसका derivative, नीच्चे वाल ट्रम का कितना होगया, 2x का तो 2 होगया मारे पास, अब करो, इकी power 0, 1, यानि ये quantity कितना बनी, 1 minus, इकी power 0 भी कितना 1, ठीक, 1 minus 1, या अपर रखो 0 रखोगे तो, 0 plus 1, 1 का square 1, और minus 1 और minus 2 की गुणा कितना होगा मारे पास, 2, plus में कितना 2, और divide में क cancel, 2x2 कितना अनस्वर होगा मारे पास, 1, ये इसका मारे पास अनस्वर होगा, तो ये मारे पास इसका first question था, अब अगर second question अम इसका देखें, तो second question क्या मारे पास देखो, limit, पहले put करके देखो, limit 0 put करूँ, तो याँपर sin 0, a into 0 तो 0, sin 0, 0, तो याँपर b time 0, तो 0, तो अनस्वर होस्पिटल लगाने इस पहले, अभी मैंने थोड़ देर पहले एक चीज़ दाई थी, sin जब भी हो, या 10 जब भी हो, तो divide max और multiply max करके देखो, वो चीज़ आपकी 1 तो नहीं बन रही, तो limit x approaches to 0, तो इसका एंगल कितना है, sin x, तो इसको ax से ही multiply कर दो, और ax से ही divide कर दो, निचे क्या आपका, bx से multiply, और sin bx से आप इसको divide कर दो, यह होगा, इस x से इस x को कर दो, cancel, यह होगा हमार रपास, यह स्को आजटीज रख लो, यह होगा हमार रपास, ठीक, अब मैं इनकों पर limit अलाग लग से लगा दिए, तो अब यह चीज़ आपने मालूम, द यह bracket भी, जो box यह भी 0 बन गया, यह भी 0 बन गया, similarly इसका भी क्या, same, और यह box क्या बने है, यह limit लगाने से आपका 0, तो यह कितने बन गी का quantity आपकी 1, यह भी कितना बन गी 1, तो 1 by 1, 1, तो क्या बचे है आपके, limit x approaches to 0, ax by bx, यह बचे क्या बन गी, ठीक बी, अब देख applying l hospital rule, तो limit x approaches to 0, उपरवाड़े का derivative करोगा, तो ax का कितना होगा, a, bx का कितना होगा, b, अब इसके अंदर x बचाईने, आपका पूट करने लिए अनस्वरी कितना होगा, a by b, तो यह मार पास क्या होगा, इसका अनस्वर होगा, तो बिल्कुल सिंपल से कोशन, इनके उप derivative करना चाहिए, derivative अगर ना तो फिर तो देखो उसका तो क्या इलाज है, अगर derivative किसी उकरना आता हो, तो वो इसके question को easily कर सकता है, तो अगर कोई भी बात अगर ना समझ में आई, तो आप वो comment में बता सकते हैं, हम आपकी हर problem को दूर करने की कोशिज करेंगे, तो बाकि यह